सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं विवेक शाही और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी की खास पेशकश जनमत। आज उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश किया। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने काफ़ी शायराना अंदाज में इस बजट को पढ़ा और इस बजट को ऐतिहासिक बताया। इस बजट को ऐतिहासिक बताते हुए उन्होंने कहा कि इस बजट से तकरीबन जो योजनाएं हैं उनको लागू होने के बाद 40 लाख युवाओं को नौकरी मिलेगी, उन्हें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से लाभ मिलेगा।
आप आइए तो मैं मेरा मेरा विषय नहीं है, इसलिए मैं आपको
इस समय प्राइम टीवी की टीम दारुल सफा पे आ चुकी है और आप देख सकते हैं कि विधायक निवास है, तमाम गाड़ियां जो है निकल रही है और विधायकों का निवास है, विधायक यहाँ आते रहते हैं, कई प्रकार की दुकानें हैं आप देख सकते हैं। और आज हम इस बजट पे चर्चा करने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं और लोगों से बातचीत करेंगे, लोगों से जानेंगे कि इस बजट पर जनता की राय क्या है, जनता इस बजट को किस प्रकार से देखती है और इस बजट से जनता क्या कुछ समझ पा रही है। हमारे पास कुछ लोग हैं, उनसे बातचीत करेंगे इस बजट को लेकर। आज सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश किया, वित्त मंत्री ने इस बजट को काफ़ी ऐतिहासिक बताया, तो आम जनता इस बजट को कितना सही तरीके से ले पा रही है, क्या सोचती है?
देखिए, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना तो बेवकूफ़ी होगी। आप जो भी बजट लाते हैं, अगर आप वो कह रहे हो अच्छा है तो जनता इसका मतलब मूर्ख है या विपक्षी दल मूर्ख है जो अपनी बात कहते हैं। आप कुछ भी लाइए, बजट अगर जनता के हित में है तो ही उसका मान्य होगा, नहीं तो आप ज़बरदस्ती कहें कि बहुत ही अच्छा हमारा बजट है तो बजट के हिसाब से आप करके दिखाइए तो आगे होगा फिर आगे।
वित्त मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि 33 लाख करोड़ से ज़्यादा निवेश ग्लोबल इन्वेस्टर समिट से उत्तर प्रदेश में आ रहा है, 40 लाख युवा वर्ग इससे प्रभावित होंगे, अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से उन्हें रोजगार मिलेगा। इसमें तमाम तरह की बातें कही गई, सुमंगल योजना की बात कही गई, तमाम तरह की मेडिकल क्षेत्र की बातें की गई, उसमें जो है प्रस्ताव बढ़ाया गया, मेडिकल कॉलेज 14 नए बनने की बात कर रही है, तो हर वर्ग को साधने की तैयारी सरकार इस बजट से कर रही है। तो क्या देखते हैं इस बजट को कि सरकार कितना कामयाब हो पाई है अपनी कोशिश में?
मैं तो सर जी यही जानता हूँ कि ये तो बहुत ही अच्छा सवाल आपने किया, मुझे एक और बात कहने का मौका मिल गया। वो आपने अडानी का नाम तो सुना ही होगा, उसको सवा करोड़ डॉलर की क्या कुछ मिलने वाली थी इसी निवेश में ही, उसका दरकिनार कर दिया गया उसको, क्योंकि वो घपले में पकड़ा गया है ना। तो अब वो कहाँ है जो जिसको सवा करोड़ सवा सौ करोड़ डॉलर क्या जो भी था उनको जो मिलना था अडानी को, वो कहाँ गया? ये मेरा पहला एक प्रश्न।
कहाँ से मिलना था?
इसने जो निवेश में उनको आमंत्रित थे वो, मगर उससे पहले ये कांड हो गया कि वो भगोड़े हो गए, तो उन्हें वहाँ से निकाल दिया गया।
निवेश से, जीआईएस से। नहीं, लेकिन आए नहीं।
तो इस रिश्ते को भी समझना पड़ेगा मोदी योगी से, ये कौन सा रिश्ता कहलाता है ये भी समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो कॉरपोरेट जगत का है और वो लीगली कोई आया था अपना ठेका लेने, तो वो दर वो उसको दरकिनार क्यों किया गया या वो खुद क्यों भाग गया? तो इस इस साठगांठ को भी नरेंद्र मोदी को सम, नरेंद्र मोदी की इस साठगांठ को भी समझना पड़ेगा।
नहीं, हम बजट पे बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के बजट से बात कर रहे हैं, तो
बजट से ही संबंधित, बजट से संबंधित तो बात कर रहे हैं, बजट से संबंधित आपने सवाल किया तो मुझे भी एक मौका मिल गया कि ये भी तो बजट का हिस्से में बनता। अब देखिए, एक मीटर जो इलेक्ट्रिक का मीटर होता है, जो कौन सा होता है, जो एक, एक स्मार्ट मीटर नहीं, एक होता प्रीपेड, एक होता पोस्टपेड।
स्मार्ट मीटर, हाँ पोस्टपेड।
प्रीपेड का ठेका इसको दिया जाना था, आज वो ठेका कैंसिल होके अब दूसरे को मिलेगा, तो वो उसकी वजह से मेरे क्षेत्र में चार लोगों ने जो प्रीपेड लिखवाया था अपना नया कनेक्शन, उन्हें अब सफ़र करना पड़ रहा है, उनके यहाँ मीटर नहीं लग रहा है और यहाँ तक कि बिजली के लिए तार भी नहीं छोड़ा गया है। तो ये भी एक बजट का ही हिस्सा है और क्या।
धन्यवाद। अब हम कुछ और लोगों से बातचीत करेंगे, बजट पे उनकी राय जानेंगे। उत्तर प्रदेश का आज बजट पेश किया गया, वित्त मंत्री ने बजट पढ़ा और काफ़ी सराहना अंदाजे में बजट पढ़ते हुए इस बजट को ऐतिहासिक बताया। आम जनमानस क्या इस बजट को किस प्रकार से देखती है, किस तरीके का यह बजट है?
क्या क्या सुनाया ये तो आप बताइए पहले।
वित्त मंत्री ने ये कहा कि जीआईएस से 33 लाख करोड़ का निवेश हुआ है, जिसमें 40 लाख जो है वो युवा वर्ग प्रभावित होंगे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार के मामले में। 14 मेडिकल कॉलेजों की बात की, तमाम प्रकार की योजनाओं की बात की, महिलाओं की योजनाओं की बात की, किसानों के लिए उन्होंने बात की, तमाम प्रकार की योजनाएं गिनाई और 7 लाख करोड़ का बजट का जो आकार था उसको पेश किया गया, जबकि पिछले बजट के हिसाब से पचहत्तर हजार करोड़ रुपया इस बजट में ज़्यादा था। तो किस प्रकार से आम जनता इस बजट को देखती है?
देखिए ऐसा है वित्त मंत्री जी जो है वो भी अविवाहित हैं, उनके कोई बाल बच्चे तो हैं नहीं। सुरेश खन्ना जी के नंबर एक नंबर दो थोड़ा गला फंस रहा, नंबर रह गया नंबर एक रह गया है कि जहाँ तक बात सच्चाई है कम से कम कोई उद्योग खुलवावा होतिन, कोई मजदूर किसान के लिए बात कीन होतिन, समझो।
तेज तेज बोलिए।
और तो बजट सुना देना तो सब कागज़ पर इनका है, ज़मीन पर कोई हकीकत नहीं है। अगर ज़मीन पर हकीकत होती तो आज ये नौबत उत्तर प्रदेश की नहीं देश की होती। ये मैं सरकार से अनुरोध करना चाहता हूँ कि <clears throat> बरस 2024 में, 2017 में, 2016 में, ए 2017 और 14, 19, 22 जनता ने अधिक से ज़्यादा जनादेश दिया। और ये सही बात है कि अगर योगी जी को प्रधानमंत्री बना दिया जाए तो सही देश का भविष्य और अच्छा होगा।
धन्यवाद। उत्तर प्रदेश का आज बजट पेश किया गया, वित्त मंत्री ने आज बजट को पढ़ा और इस बजट को ऐतिहासिक बढ़ाया बताया। आम जनमानस इस बजट से कितना प्रभावित हुआ है, क्या लाभ उसको जो है इस बजट से होने वाला है?
देखिए, वित्त मंत्री जी अपने हिसाब से कह रहे हैं, लेकिन जनता में उसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये तो धरातल पे आने पे पता लगेगा। जैसे आपने कहा कि 40 लाख लोगों को जो है रोज़गार मिलेगा, लेकिन रोज़गार के नाम पे तो कहीं कुछ नहीं नज़र आता है। रोज़गार किस तरह का देंगे, कौन सा रोज़गार उस तरह का देने जा रहे हैं कि रोज़गार मिलेगा? आप देख रहे हैं तमाम छोटी मोटी कंपनियां या छोटे मोटे व्यवसाय बंद होते जा रहे हैं आर्थिक अभाव के कारण। सरकार तो कहती कि गरीबों को लोन दिया जाएगा, गरीब लोन लेने जाता है वो पाता नहीं है लोन। अडानी वगैरह के करोड़ों करोड़, हजारों करोड़, लाखों करोड़ में देते हैं, तो गरीब आदमी तो लोन ही नहीं ले पाता है। जिस तरह जिस तरीके से सरकार कहती है कि लोन लेके व्यापार करें, तो व्यापार करके क्या करेंगे, खरीदार भी तो आवें। पूंजीपति तो जितने का व्यापार करता उसे कई करोड़ रुपया पीछे रखे रहता कि चलो दो महीना चार महीना एक भी बिक्री नहीं होगी तब भी हम संभल जाएंगे, लेकिन छोटे व्यापारी का तो नुकसान हो जाता है। और जिस तरह की बात वित्त मंत्री जी कह रहे हैं ये तो छलावा है। देखिए, किसानों के मामले में कुछ नहीं है, बेरोजगारों के मामले में कुछ नहीं दिए, छात्रों को कुछ नहीं मिला है, नौजवानों को कुछ नहीं।
छात्रों के लिए स्मार्टफोन और टैबलेट के लिए 3600 करोड़ की व्यवस्था जो है सरकार बजट के माध्यम से कर रही है।
अच्छा, स्मार्टफोन से क्या है, जब स्कूल कॉलेजों में ढंग की पढ़ाई नहीं हो रही, समान शिक्षा नहीं करा रहे हैं, समान शिक्षा का अधिकार होना चाहिए। आप ये बताइए उसके बाद क्या होगा? स्मार्टफोन जो दे रहे हैं उसमें आंखों पे कितना जरब जाएगा, आंखों का कितना नुकसान होगा। जो बच्चे पढ़े हैं ये दो साल कोरोना काल में, उनकी स्थिति देखिए, उनकी आंखें खराब हो रही। कोई इंदिरा गांधी आई हॉस्पिटल में, कोई मानसरोवर में आता है इलाज कराएं, डॉक्टर लोग कहते हैं नसें सूख रही हैं, उस पर भी गौर करिए। जिस तरह से जिस तरह से सरकार कैंसर के मरीजों पर करोड़ों करोड़ अरबों अरबों रुपया खर्चा कर रही है और ये पुकार और ये मसाला नहीं बंद कर पाई, वो पॉलीथीन के बजाय वो जो है कागज़ के उसमें आने लगा पुड़िया में। तो सरकार की नीतियां खराब हैं, जिस चीज़ को रोकना चाहिए उसको नहीं रोकती। सरकार एक तरफ आबकारी विभाग को प्रोत्साहन देती है, दूसरे तरफ मद्य निषेध लाती है कि उसको रोका जाए, मद्य निषेध विभाग बनाया गया। दोहरा चाल से नहीं काम बनेगा, एक साफ लाइन से, एक साफ दिल से काम करना पड़ेगा, तब जो है उत्तर प्रदेश की जनता में खुशहाली आएगी। कहाँ खुशहाली आ रही, कहाँ रोजगार मिल रहा? आप बताइए, अभी तमाम बेरोजगार यहाँ टहल रहे हैं, शाम सुबह आपसे मिलते होंगे, अपनी बात बताते होंगे। अच्छा, एम ए बी ए करके पी एच डी करके लोग घूम रहे हैं, एम टेक बी टेक करके घूम रहे हैं। कुछ लोग तो रिक्शा तक चलाने में मजबूर है, उसके कारण है वो आजमगढ़, जौनपुर, गाजीपुर, बलिया, बस्ती, बहराइच के हैं। वहाँ तो शर्म लगती है कि हमारा भाई क्षेत्र है, वहाँ हम चलाएंगे, तो लखनऊ और दिल्ली, कलकत्ता में जाके चला रहे हैं कि कम से कम थोड़ा सी इज्जत, तो वो कहते हैं कि वहाँ कमा रहे हैं। लेकिन यहाँ की स्थिति में आके देखिए, जब उनके साथी मिलते हैं तो कहते हैं यार इतना पढ़ लिख के क्या हुआ। तो सबसे बड़ी बात है, सरकार को रोजगार का सृजन करना चाहिए, सरकारी नौकरियों में ज़्यादातर जगह निकालनी चाहिए, या लिमिटेड कंपनियां खोलनी चाहिए।
नहीं, रोजगार के सृजन के लिए ही तो इतना बड़ा निवेश उत्तर प्रदेश में हो रहा है। तीन दिन का जो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट आयोजन किया गया इसी के लिए, ताकि रोजगार पैदा हो, निवेश आए। सरकार कह रही है कि 40 लाख लोगों को।
धरातल पे तो आए, केवल कहने के लिए है ना, धरातल पे निवेश दिखाई दे। आप भी यही हैं, हम भी यही हैं। बार बार यही दिखाया जाता है, सब्जबाग दिखाया जाता है आपके टीवी चैनल के माध्यम से, पेपर के माध्यम से जनता में प्रचारित प्रसारित किया जाता है कि जनता उसी में गुमराह रहे कि चलिए ये आ रहा वो आ रहा, लेकिन आवे तो धरातल पे जब तक आएगा नहीं, जब तक लोगों को लाभ नहीं मिलेगा तो कैसे विश्वास हो? जब तक आपके मुंह में रोटी नहीं जाएगी तो पेट कैसे भरेगा? केवल दिखाया जाए कि रोटी आ रही, रोटी आ रही है और आप जो तीन घंटे से बैठे हुए हैं रोटी पहुंचे न, तो क्या है मतलब? भूखे पेट कब तक आप बर्दाश्त करेंगे? तब तो आप जो है कुछ न कुछ कहेंगे ही। तो इसलिए सरकार को चेतना चाहिए, धरातल पे उत-, उतारना चाहिए योजनाएं, न कि हवा हवाई बोलना चाहिए। बजट जो है छलावा है, दिखावा है।
तो आप ये बताइए, आप कह रहे हैं कि स्मार्टफोन और टैबलेट से बच्चों की आंखें खराब हो रही है, तो बच्चे आगे चल के लैपटॉप भी बंद यूज़ करना बंद कर देंगे, आंखें खराब हो रही है। ये तो कोई
लैपटॉप तो उससे बड़ा है, लेकिन जो इस फोन की बात करें, फोन की बात मैं कर रहा हूँ, जितनी छोटी वस्तु पे आप जितने केंद्र निर्धारित करेंगे या अपनी आंखों को केंद्रित करेंगे तो नुकसान तो होना ही होना है। मैं कई बच्चों से सुना कि आंख खराब हो रही है, अभी जो कोरोना काल के बाद जो सुना वो मैं बता रहा हूँ। सरकार तो बाद में ध्यान देती है, जब लाखों लाख लोग, जब लाखों लाख लोग बीमारी की हालत में आ जाएंगे तब सरकार कहेगी हाँ इससे ये बीमारी हो। आप ये बताइए, अभी तक तो पीपल के पेड़ से लोग कहते थे कि भूत निकलता है और भगवान है, आज उसी के ऑक्सीजन से लोग जिंदा, ऑक्सीजन की बात होने लगी। और उस तरह से क्या है, तो जो चीज़ें हैं प्राकृतिक चीज़ें, उस पर जैसे स्कूल कॉलेज में ढंग की पढ़ाई होनी चाहिए, शिक्षक हों, शिक्षक जो है स्कूल जाएं और पढ़ावें, तब जो है बच्चों में सुधार आएगा, न कि मोबाइल से। मोबाइल से बहुत ज़्यादा अंतर आने वाला नहीं है।
स्वास्थ्य के क्षेत्र में सरकार ने चौदह नए मेडिकल कॉलेज की खोलने की बात कही है और डिफेंस कॉरिडोर में 550 करोड़ रुपए की बात कही है, तो कितना फ़ायदा जो है स्वास्थ्य के क्षेत्र में और डिफेंस कॉरिडोर के क्षेत्र में इस बजट से होने वाला है?
देखिए, सरकार खोलने की बात की है, बहुत अच्छा है, लेकिन जो अस्पताल बने हुए हैं, जो मेडिकल कॉलेज बने हुए हैं, उसमें भी डॉक्टरों की कमी है बहुत, और नर्सों की कमी है, फार्मासिस्टों की कमी है, अन्य कर्मचारियों की कमी है, उसको पूरा करे सरकार, उनको सुचारू रूप से चलाए। और तो जो खोलने की बात करी अच्छी बात है, जितने विकास हो चुकी, देखिए खोल देने से केवल बात नहीं बनती है, तमाम जगह जो है स्पेशलिस्ट डॉक्टर नहीं है, तमाम जगह जो वो नहीं है तो भाग के लखनऊ आते हैं। आप ये बताइए, खोले तो हर जिले में है, लेकिन लखनऊ के पीजीआई में क्यों भीड़ हो रही है और जो है मेडिकल कॉलेज में क्यों भीड़ हो रही है? और आपका ये कौन सा खुला है मैक्स और कौन वो है दूसरा अस्पताल, वेदांता क्या कहते हैं, उसमें क्यों क्यों भीड़ हो रही है? आजमगढ़, बस्ती, बलिया, बहराइच, गोंडा से सारे लोग यहाँ भाग के आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? जब वहाँ व्यवस्था है तो यहाँ आने की जरूरत नहीं, वहाँ डॉक्टर ही नहीं है, केवल कहने के लिए एक मेडिकल कॉलेज खुल गया है। तो खोलने से नहीं, उसके साथ साथ और व्यवस्थाएं भी करनी पड़ेंगी।
तब जाके जनता में सहूलियत होगी।
तो इन्होंने एक बहुत अच्छी बात उठाई कि सरकार मेडिकल कॉलेज खोल रही है, नए चौदह नए मेडिकल कॉलेज खोले जा रहे हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन सरकारी अस्पतालों में विशेषज्ञ डॉक्टरों की बेहद कमी है। अभी कल की ही बात है, डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने अयोध्या और मुरादाबाद में जो अव्यवस्था अव्यवस्थाएँ थी कि वहाँ पे जो चिकित्सा अधिकारी नहीं आ रहे थे, डॉक्टर समय से नहीं आ रहे थे, उस पर कार्रवाई की थी। तो ऐसी तमाम जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी अनियमितताएँ हैं उनको भी दुरुस्त करने का सरकार को प्रयास करना चाहिए और सरकार अपने स्तर तक प्रयास भी कर रही है। कई विशेषज्ञ डॉक्टरों की कमी भी उत्तर प्रदेश में है, जिसको देखा जा सकता है, इसे नकारा बिल्कुल भी नहीं जा सकता। आज हम और भी लोगों से जानेंगे कि बजट में क्या कुछ खास रहा, क्या कुछ कमी वो अपनी तरीके से इस बजट में देख रहे हैं। क्या नाम है आपका?
सावित्री तिवारी।
उत्तर प्रदेश सरकार ने आज अपना बजट पेश किया है, वित्त मंत्री ने इस बजट को काफ़ी ऐतिहासिक बताया। क्या सोचती हैं कि किस प्रकार से ये बजट प्रदेश के विकास के लिए लाभकारी होगा?
हाँ, प्रदेश के विकास के लिए ये बजट बहुत ही लाभकारी है। जैसे हम पहले आज से पाँच साल पहले, सात साल पहले जाते हैं, हम मेडिकल की ही बात कर लें, मेडिकल में जाते तो पहले क्या होता था, हम यदि ब्लड की जांच भी करवानी है तो हमें बहुत लंबी लाइन लगानी पड़ती थी। ब्लड का आज सैंपल दिया, तीन दिन बाद जांचें होके आ रही हैं, बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। कहीं ना कहीं प्रदेश सरकार ने जो मशीन की टेक्निक ला दी है, अब हम गए, हमें ब्लड की जांच करानी, सीबीसी करानी है, तो हम तुरंत गए, हमने दिया। अभी अभी मैंने पाँच साल के अंदर ये पहला चेंजिंग पाया है कि हम गए, दो मिनट पहले हम गए, हमको ब्लड वॉलेंट्री करना था, हमने ब्लड दिया दो से पाँच एम एल, हमारा सीबीसी होके तुरंत रिपोर्ट आ गई। पाँच साल पहले, सात साल पहले ये व्यवस्थाएं नहीं थी सरकार में। ऐसा नहीं कि तब भी मेडिकल कॉलेज खोले जा रहे थे। बांदा में जितना बड़ा मेडिकल कॉलेज खोला गया, इससे पहले किसी सरकार ने नहीं खोला। इसके बावजूद ये सुविधाएं हमारे यहाँ नहीं थी। अब दो मिनट में हमारा ब्लड टेस्ट हो रहा है, रिपोर्ट आ रही है, दवाएं हो रही है, सभी जगह कैमरे लगे हुए हैं, साफ सफाई है। लेकिन जनता को गुमराह ना करके जनता को दिखना तो चाहिए कि क्या हो रहा है। पहले हम लंबी लाइन लगा रहे थे, हमारे रिपोर्ट, हमारे इलाज कुछ भी डिजिटल नहीं था। आज की इस सरकार में हर चीज़ डिजिटल है। आपकी जांच है, जगह जगह सीएचसी में डॉक्टर नहीं बैठते थे पहले। सपा शासन में क्या था कि डॉक्टर बैठने तो बैठे, अस्पताल खाली थे। आज की डेट में आप कोई भी हॉस्पिटल में चले जाइए, डॉक्टर का नाम आपको रिकॉर्ड पे रजि वहाँ चढ़ा हुआ मिलेगा, डॉक्टर रिकॉर्ड में मिलेगा। वो सारी चीज़ें मोबाइल पे रजिस्टर में अंकित हैं कि हाँ भाई इतने मरीज इस डॉक्टर ने देखे, इतने ये हैं। तो मेडिकल लाइन में जितना सुधार कर दिया इस सरकार ने, मुझे नहीं लगता आने वाली बीस सालों में कोई भी सरकार इतना सुधार करेगी। इनका जो बजट है, क्योंकि ये साध्वी परंपरा से जुड़े हुए हैं तो लोग इनको समझ नहीं पा रहे हैं। जैसे आपके हाथ में, आप इंग्लिश नहीं जानते, आपके हाथ में अचानक स्मार्ट मोबाइल दे दिया गया तो आप नेट क्या जानेंगे या नेट से हमें क्या फ़ायदा है, इसके बारे में क्या जानेंगे। उसी तरह इस सरकार की नीतियों को लोग, उसके डिजिटल तरीकों को लोग समझ नहीं पा रहे हैं। जैसे नोटबंदी को लोग नहीं समझ पाए थे। इसके अलावा सरकार का
नोटबंदी पे तो सरकार भी बात करना बंद कर दी है काफी सालों से।
हाँ, सरकार ने बंद करना बंद कर दी, लेकिन नोटबंदी का असर है ना, हर चीज़ डिजिटल हो गया है। यदि आप दस हज़ार रुपये खर्च करें,
हर चीज डिजिटल करने के लिए नोटबंदी लाना क्या जरूरी था?
हाँ, कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार उससे कम हुआ है।
कहाँ भ्रष्टाचार कम हुआ है ये बताइए।
कम हुआ है, कम हुआ है, कम हुआ है, कम हुआ है।
आप हर जगह वो तो अभी भी व्याप्त है। अब तो अब तो सरकार भी नोटबंदी पे बात करने से कतराती है। प्रधानमंत्री ने कई बार, गृहमंत्री ने कई बार काफ़ी काफ़ी समय से इस पे बात बात करने से जो है डबल इंजन की सरकार कतरा रही है।
नहीं, वो इसलिए कतरा रही है क्योंकि वो आपको फेस नहीं करना चाह रहे, मैं आपको फेस कर रही हूँ। आप
मतलब सरकार जो है मीडिया को फेस नहीं करना चाहिए नोटबंदी, आप ये कहना चाहती है।
लेकिन हाँ, वो वो सरकार का अपना अपना मुद्दा होगा जो भी हो, लेकिन नोटबंदी से कहीं ना कहीं हर चीज़ डिजिटल हो गया है। डिजिटल होने के कारण आप एक गोलगप्पा भी खाने जा रहे हैं तो आप दस रुपए पेमेंट कर रहे हैं, वो दस रुपए कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार रुका। जो अधिकारी आराम तौर से घूस ले लेते थे उनके परिवार इस्तेमाल, हर चीज़ डिजिटल होने का ये सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि भ्रष्टाचार रुका है। आपको ये दिखेगा समाज में, आज के बीस साल बाद दिखेगा, बीस साल तक लोग उसका आंकलन नहीं कर पाएंगे।
प्रधानमंत्री ने 50 दिन का समय मांगा था, काफ़ी ज़्यादा समय हो चुका है और आप कह रहे हैं कि 20 साल बाद और दिखेगा।
नहीं, प्रधानमंत्री ने जो कहा था वो कर दिया है। आप देखिए आपके यहाँ भ्रष्टाचार ना के बराबर है, आप खुद देख लीजिए ना। अभी जो बजट सत्र आया, क्या आप इससे पहले की सरकारों से अपेक्षा रखते थे ऐसा होगा? आप खुद जाइए मेडिकल।
महिलाओं के लिए इस बजट में क्या खास है? आप एक महिला हैं, आप बेहतर बता सकती हैं कि क्या उम्मीदें महिलाओं को इस सरकार से होती है। घर के किचन की अगर बात की जाए तो महिलाओं का अच्छा खासा समय घर के किचन में व्यतीत होता है, घर की सामग्रियों में व्यतीत होता है, तो किस प्रकार से महिलाएं उम्मीद कर रही थी इस बजट में उनको राहत मिले?
नहीं, महिलाओं के लिए आप देखिए उसमें हर जगह पे दिया गया है कि क्या है क्या नहीं। खासकर हम सिक्योरिटी को लेकर यदि बात करें तो काफ़ी अच्छी सुविधाएं हैं महिलाओं के बारे में। जो महिलाएं सहती रहती थी घर के अंदर, कहीं भाई की प्रताड़ना, कहीं बाबा चाचाओं की प्रताड़ना संपत्ति को लेके, तो एटलीस्ट महिलाओं को इस सरकार ने, केंद्र सरकार हो चाहे उत्तर प्रदेश सरकार हो, इसने महिलाओं को जो समानता अधिकार दे दिया है, तो कहीं ना कहीं पता चलते थे महिलाएं ससुराल से छोड़ दी गई तो मैके में भाई भी हिस्सा नहीं दे रहा है, तो बाबा चाचा हिस्सा नहीं दे रहा, तो दर दर भटक रही थी, तो कहीं ना कहीं इससे दूर हुआ है। और जो स्वावलंबी बनाने में देखा जाए तो महिलाओं की ही अधिकता ज़्यादा है और लोगों को रोजगार भी दिया है इस सरकार ने। आप देखिए अभी जितनी भर्तियां हुई हैं ज़्यादातर महिलाएं ही हैं।
उत्तर प्रदेश सरकार ने आज बजट लाया है, योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल के या दूसरा बजट है, किस प्रकार से महिलाएं इस बजट को देखती हैं?
जहाँ तक मैं अपना परिचय दे दूँ, ममता शुक्ला प्रदेश अध्यक्ष राष्ट्रीय लोकदल से हूँ। और जो बजट आज पेश हुआ है उसमें महिलाओं की कोई भी भूमिका नहीं है उनके लिए। और जहाँ तक इस सरकार में है, महिलाएं त्रस्त आ चुकी हैं, ठीक है। और आगे भी मतलब जो ये बजट दिए हैं वो तो छोड़ ही दीजिए, महिलाओं के लिए इतना भी इतना शोषण हो रहा है, सारी चीज़ें हो रही हैं, कहीं भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। अभी कानपुर का जो हादसा हुआ है वो भी आप लोगों ने देखा है, उसमें छोटे जो कर्मचारी हैं उनको निलंबित किया जा रहा है, जो कि वो बड़े कर्मचारियों को उनको सस्पेंड करना चाहिए, क्योंकि छोटा आदमी को सब लोग दबाना चाहते हैं, बड़े लोगों को कोई दबाना नहीं चाहता है। तो ये सारी चीज़ें इस सरकार में है। और किसानों का भी, हम किसान की पार्टी से हैं, किसानों के लिए भी कोई मुद्दा इन्होंने नहीं दिया। किसान का गन्ना का पहला का भुगतान, पहले जो भुगतान चल रहा है वो भी नहीं अभी तक मिला है उनको। और लगातार हमारे यहाँ कार्रवाई चलती रही गन्ना किसानों के लिए, अभी तक इस पर भी कोई भी उनका वो बजट में कोई भी चीज़ पेश नहीं की गई। यूनिवर्सिटी की बात है, यूनिवर्सिटी आप कितना भी खोल दें, अगर हमारे ज़रूरत की चीज़ें नहीं पूरी होंगी, महिलाओं के घर के राशन है, पानी है, ये सारी चीज़ें नहीं पूरी होती हैं, या किसानों को समय पर भुगतान नहीं मिलता है, तो वो कर्जदार होते चले जाएंगे। तो इसलिए मेरा अपना ये कहना है कि इस बजट से कोई भी खुश नहीं है।
आप बताइए किस प्रकार से इस देश की महिलाएं, इस प्रदेश की महिलाएं इस बजट को देख रही हैं, क्या कुछ उम्मीदें उन महिलाएं को थी जो इस बजट से पूरी होती नहीं नजर आई?
अ, पहले मैं अपना परिचय देना चाहूँगी। मैं श्रीमती रेणु तोमर, बागपत से महिला जिला अध्यक्ष। देखिए, इस बजट में तो महिलाओं की कोई भूमिका ही नहीं है, ना ही ये बजट महिलाओं को देख के रखा जाता है। इनकी मर्जी होती है जैसे रख देते हैं। सबसे ज़्यादा तरस तो महिला ही हैं भाई, वो एक रसोई से उठकर चलती हैं, अपनी सबसे पहले रसोई है, कहाँ सिलेंडर जा रहा है। पहले ये साढ़े तीन सौ रुपये के सिलेंडर पे छाती पीट पीट के सड़कों पे बैठते थे, आज बारह सौ रुपये का सिलेंडर है, इनकी कोई प्रतिक्रिया नहीं है। तो इसमें क्या बजट पेश कर रहे हैं? कुछ भी नहीं। अपना बजट एक पेश कर देते हैं, हम लोगों पे थोप देते हैं, क्योंकि इनकी अपनी सत्ता है, अपनी सरकार है। तो मैं
सरकार ने सुमंगल योजना चालू की है, करोड़ों रुपए इसके लिए निर्धारित भी किए हैं कि सुमंगल योजना के तहत जो प्रदेश की युवतियां हैं उनके जो है बचपन से लेकर शादी ब्याह के खर्चे उठाए जाएंगे। इस, इस योजना को आप किस प्रकार से देखती हैं?
अ, मैं आपको बताना चाहूँगी, मैं अपने ज़िले से, मैं अपने बड़ोस से, नगर पालिका से सभासद भी हूँ। तो मैं ये कहूँगी कि ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक आप कह देते ना एक टॉफ़ी होती है, वो महिलाओं को दी जा रही है कि जैसे कि जैसे जैसे महिलाएं चुप हो जाएं। लेकिन आजकल की जो महिला है बहुत जागरूक है, पढ़ी लिखी है, उन्हें पता है क्या कहना है और क्या नहीं कहना है। उन्हें ये भी पता है कि कहाँ हमारे लिए सही है, कहाँ हमारे लिए गलत है। ये कुछ नहीं चल रहा है। जिस टाइम महिलाएं आती हैं इनके पास, ये सिर्फ उन्हें एक कह देते हैं कि हाँ हम तुम्हारा सहायता करेंगे। उनमें से सौ महिलाएं जाएंगी, दस महिलाओं को आप निश्चित कर लेते हैं कि हाँ ये मेरे रिश्तेदार में से हैं, उनके लिए वो ये नियम इनके लिए दे देते हैं। ऐसे करते हैं, कुछ नहीं है। अगर महिलाएं ऐसे अपने सुरक्षित होती है, उनका कुछ होता है, तो महिलाएं, हम भी महिलाएं हैं, हम भी एक रसोई से ही उठ के चलती हैं। तो हम हम लोग क्या है, हम इस चीज़ को ही तो आवाज़ उठाते हैं कि कुछ महिलाओं के लिए कुछ नहीं हो रहा है, और ये सिर्फ एक टॉफ़ी देकर हम सबको चुप कराना चाह रहे हैं, और हम चुप नहीं होंगे।
तो आप जो है इस बजट को किस प्रकार से देखती हैं? सरकार ने आज विधानसभा में बजट पारित किया, वित्त मंत्री ने बजट के बारे में बताया और इस बजट को काफ़ी ऐतिहासिक बताया। क्या कुछ खास रहा इस बजट में महिलाओं के लिए, लोगों के लिए?
बजट जो पास कर रहे हैं वो वो अपनी पार्टी और अपने पूंजीपतियों के लिए कर रहे हैं, ये आम जनता के लिए नहीं कर रहे हैं। क्योंकि आम जनता तो भूखे मर रही है। क्योंकि आप राशन दे रहे हो, उसका बदला ले रहे हो। राशन केवल गेहूं चावल कोई खाता है? सिलेंडर बारह सौ को भरवा रहा है इंसान, किसान कैसे चलाएगा घर?
तो सरकार मतलब गेहूं चावल के अलावा और भी चीज़ें राशन में ऐड करे।
कुछ गेहूं चावल से पेट भरता है इंसान का? रोजी रोटी नहीं दोगे आप, कहीं भर्ती नहीं निकाल रहे हो। पढ़े लिखे लड़के बेचारे दुकान चला रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, ओला चला रहे हैं। बताइए ये कोई मायने रखता है ये चीज़? आप सरकार में हो, आपको तो भर्ती निकालना चाहिए।
जो नौजवान लड़के घूम रहे हैं इधर उधर, उनको तो भर्ती करना चाहिए।
सरकार ने इस बजट में चालीस हज़ार युवाओं के लाभ की बात कही है और जो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट है उसके तहत कुल चालीस लाख नए रोजगार के अवसर पैदा करने की बात कर रही है।
वो कुछ नहीं करेंगे, वो तो अपने लोग को केवल लालीपाप दे देंगे बस, और लोग को चूतिया बना रहे हैं। ये ये केवल वैसे ही आए हैं जैसे बाबा बन के बैठे थे, वैसे ही बैठे वो ठीक लगेगा, वैसे ही बैठे वो ठीक लगेगा, क्योंकि वो जनता को नहीं कुछ करेंगे, वो महंतों के लिए जो करना करें।
वैसा ही लैंड कर दिया है। मतलब मुख्यमंत्री को अपना पद छोड़ के फिर गोरखनाथ मंदिर चला जाना चाहिए, आपकी ये कहना चाहती हैं?
हाँ, मंदिर पर बैठे, गोरखनाथ मंदिर पर बैठे। जी हाँ।
तो आप बताइए क्या कुछ खास रहा इस बजट में महिलाओं के लिए, आम जनमानस के लिए?
देखिए, पहले तो मैं आपको अपना परिचय दूंगी। मैं लखनऊ महामंडल अध्यक्ष हूँ, मंजू शुक्ला। आपको क्या लगता है जो बोलते हैं वो होता है? महिला के साथ यदि इतना अच्छा हो रहा होता तो महिला एकजुट होकर आपको इंटरव्यू दे रही होती। ऐसा नहीं है ना। हम क्यों खड़े हैं यहाँ? कुछ तो ये वजह रही होगी ना। और बजट आप आज देख रहे हैं, कल भी देखिएगा, सब देखते ही हैं कि बजट में क्या हो रहा है।
ये बताइए कि आज उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश किया, तो किस प्रकार से आम जनमानस इस बजट को देखता है और इस जो बजट को सरकार ऐतिहासिक बता रही है उससे प्रदेश की जनता का कितना विकास होगा, कितना लाभ होगा?
विकास के नाम पे छलावा किया जा रहा है। मैं प्रयागराज धरती से रहने वाला हूँ। आपने देखा था कि वहाँ पर छात्रों के ऊपर किस तरीके से लाठीचार्ज हुआ था
विश्वविद्यालय कैंपस में।
विश्वविद्यालय, उसके बाद हॉस्टलों में घुसकर लाठीचार्ज हुआ था। तो कहाँ पर सरकार न्याय कर रही है यहाँ पर? अगर सरकार न्याय करती होती, जैसे बहन जी ने कहा कि केंद्र सरकार ने जिस तरीके से काला धन पर और नोटबंदी पर, आज सुप्रीम कोर्ट ने नोटबंदी पर चार्जशीट मांगी, लेकिन आज तक केंद्र सरकार ने उस पर नहीं दे पाया। और बार बार उनसे क्या तारीख मांग रहे हैं, अपील कर रहे हैं, लेकिन आज तक उन्होंने नोटबंदी पर नहीं दे पाए। कोई साक्ष्य
आप छात्र वर्ग से आते हैं, सरकार ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो दर है बेरोजगारी की वो चार दशमलव दो फीसदी पर आके रुक गई है और जो इन्वेस्टर समिट हुआ है जीआईएस तैंतीस लाख करोड़ से ज़्यादा का निवेश उससे आएगा और चालीस लाख युवा जो है वो इससे लाभान्वित होंगे, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से उनको रोजगार मिलेगा। इस पर आप क्या सोचते हैं?
क्या बजट से पहले यह सरकार नहीं सोच सकती थी? बजट से पहले भी तो ये दिमाग में आना चाहिए ना सरकार की। आज बजट आने से ही ऐसा हो रहा है, इससे पहले से क्या नहीं थी? इससे पहले भी छात्र थे, तब उनके पास तो हैवानियत की जा रही थी छात्रों के ऊपर, लेकिन आज बजट आ गया तो कहा जाता है ना, मुंह में खा मतलब दिखाने के लिए कुछ और, खाने के लिए कुछ और, हाथी के दांत तरीके से हैं, दिखाते हैं बड़े बड़े होते हैं, लेकिन खाने के लिए कुछ और होते हैं। उसी तरीके से सरकार छलावा की जा रही है छात्रों के ऊपर। और मेडिकल कॉलेज में, खुद मेडिकल कॉलेज में जाकर देखता हूँ, डॉक्टर छुट्टी लेकर चले जाते हैं बीस दिन के लिए। बीस दिन के बाद बीस दिन मरीज क्या करे उसमें जाकर, ये बताइए।
हड्डी के डॉक्टर नहीं है, कान के डॉक्टर नहीं है, तो बीस दिन की छुट्टी लेकर चला गया तो उसके दर पे कौन देखेगा? उसको भी तो सरकार को सोचना चाहिए ना। और जो कह रहे हैं मेडिकल कॉलेज दो खोलने की, पहले जो बनाए उनमें सुविधाएं दी जाए, खोलने की बात जो खोलने जा रही है वही पैसा उनमें इन्वेस्ट की जाए ना। जो डॉक्टर पूर्ति नहीं हो पाई, नर्सों की पूर्ति नहीं रही हो पा रही है, जो कमरे में देखते हैं क्या वहाँ जल की आपूर्ति है, शुद्ध रूप से जल नहीं मिल पा रहा है, भोजन नहीं मिल पा रहा है, तो पहले उसकी पूर्ति की जाए ना। मेडिकल कॉलेज तो बाद में खुल सकते हैं, लेकिन जो खुला है उस पर विकास हो।
तो इस भाई का कहना है कि सरकार चौदह नए मेडिकल कॉलेज खोल रही है, अच्छी बात है, लेकिन जो सरकारी अस्पताल खुले हुए हैं, जो सीएचसी खुली हुई है, उनकी व्यवस्थाओं को भी दुरुस्त किया जाए। क्यों?
जी हाँ, यही कहना चाहते हैं। और जैसे कह रहे हैं छात्रों को, अभी तक के क्या कहा थी छात्रों की बहाली कोई नहीं हो पाई है। मैं भी छात्र हूँ, पाँच साल से स्ट्रगल कर रहा हूँ, किस तरीके से स्ट्रगल कर मैं जानता हूँ।
अच्छा, रोजगार के मामले पर ये सरकार आपको किस प्रकार से
विफल रही, विफल रही है, पूर्ण रूप से विफल रही है, एकदम नास्ता नाबूद खत्म रही है। कोई चिंता का विषय ही नहीं रहा इनके छात्रों के ऊपर, और किसी तरीके से विचार भी नहीं किया है कि छात्रों के ऊपर क्या किया जाए। जैसे कहा गया कि स्मार्टफोन और लैपटॉप दिया जाएगा, स्मार्ट पढ़ना भी तो हमें ज़रूरी है। हम जाकर देखते हैं प्राइमरी स्कूलों में छात्रों क्या, वहाँ पर अध्यापक क्या कर रहे हैं, बैठे हैं, छात्र इधर घूम रहे हैं, छात्र उधर घूम रहे हैं, चारों तरफ छात्र जा रहे हैं, लेकिन कोई सिस्टम ही नहीं है। और कहा जा रहा है नकल नहीं हो रहा है, सीसीटीवी कैमरा हम मैं खुद गाड़ी करके आया हूँ, वहाँ पर प्रिंसिपल का कहते बटन दाब दिया जाता है। जैसे किसी भी विद्यालय में।
कहाँ की बात कर रहे हैं आप? नहीं, कहाँ गार्डिंग कर रहे हैं आप? बहुत बड़ा आरोप लगा रहे हैं प्रदेश सरकार पे कि प्रदेश सरकार इस सरकार में नकल माफियाओं पर रोक लगाने के लिए तमाम तरह की चीज़ें हैं और बाकायदा जो है रासुका लगाने की बात सरकार कर रही है और आप कह रहे हैं कि नकल हो रही है।
हाँ मैं लगा, मैं स्वयं, मैं क्योंकि कब आप जानेंगे तब मुझे पर रासुका लगाएंगे ना, मैं आपको जानने दूंगा कोई चीज़।
नहीं, आप कह रहे हैं कि आप गाड़ी गार्डिंग करके कहीं से आ रहे हैं, आप वहाँ पे पर्यवेक्षक थे, कहीं से आ रहे हैं और आप कह रहे हैं कि वहाँ नकल हुई है।
हाँ जी जी हाँ, नकल होती है। अब मैं मैं विद्यालय का नाम नहीं लेगा क्योंकि उस विद्यालय के ऊपर काला नाम चढ़ जाएगा ना।
कहाँ की बात कर रहे हैं आप? तो इस हिसाब से तो आप भी सपोर्ट कर रहे हैं उनको बचाने में, अगर वो गलत कर रहे हैं तो।
बचाने बचाने में नहीं, बचाने में सपोर्ट नहीं कर रहे, मैं बता रहा हूँ कि मैं धरातल से हूँ, मैं देख रहा हूँ क्या क्या हो रहा है, जमीनी हालत क्या है।
सरकार नकल माफियाओं को रोकने के लिए एनएसए लगा रही है और आप कह रहे हैं कि कुछ विद्यालयों में नकल हो रही है।
जी हो रही है,
अगर आप अगर आप नहीं बताएंगे तो आप कहीं ना कहीं उनको सपोर्ट कर रहे हैं, ये मान रहे हैं आप?
पूर्ण रूप से हो रहा है। मैंने दो चार विद्यालयों में जाकर देखा, इस तरीके नहीं, मैं सुबह उठता था जाकर देखता था, लेकिन वहाँ पर क्या हुआ कि देखता था कि बाहर कुछ और है, अंदर कुछ और सिस्टम चल रहा है।
चार विद्यालयों में आपको एंट्री कैसे मिल जा रही है?
मतलब मैं जाता था देखने के लिए क्या हो रहा है क्या नहीं विद्यालय में, जो वहाँ पर किया जा रहा है। तो यहाँ पर सरकार की नाकामी है कि नहीं है नाकामी?
सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का आज दूसरा बजट पेश किया। वित्त मंत्री ने काफी सराहना अंदाज में इस बजट को पढ़ा और ऐतिहासिक बताया। कितना ऐतिहासिक है यह बजट?
देखिए, शायराना अंदाज तो पिछले के पिछले बार भी हर बजट में एक नई शायरी आती है और उसी शायरी शायरी के सहारे पूरा साल बीत जाता है। और रही बजट की बात, देखिए बजट तो आ, हर साल ही पास होते हैं, लेकिन बजट का एग्जीक्यूशन जो है वो कितने परसेंट तक हाई ग्रोथ के साथ चलता है, इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना चाहिए। अभी मैंने बजट का एक कंटिजेंसी कॉपी का निरीक्षण किया था, तो उसमें सारे सेक्टरों पे ध्यान दिया गया है, education and health, infrastructure, road, highway, startups.
startup
Startups तो अभी क्लिक नहीं हो पा रहा है क्योंकि स्टार्टअप्स में मुझे
नहीं, स्टार्टअप सीड फंड के लिए 100 करोड़ की बात सरकार कर रही है, तो क्या आपको क्या लगता है कि क्या 100 करोड़ रुपए पर्याप्त होंगे स्टार्टअप सीड फंड के लिए?
नहीं, बिल्कुल नहीं। सौ करोड़ तो कोई अमाउंट ही नहीं होता।
क्योंकि अगर आप देख आप देखा जाए कि कोरोना काल के बाद से जो है एमएसएमई और स्टार्टअप ने देश की अर्थव्यवस्था और जीडीपी को काफ़ी संभाला था। इस तरीके से देखा जाए तो स्टार्टअप को और भी ज़्यादा जो है निवेश करना चाहिए था, सरकार को और भी बजट स्टार्टअप के लिए रखना चाहिए था। क्या 100 करोड़ रुपया स्टार्टअप सीड फंड के लिए पर्याप्त है?
बिल्कुल पर्याप्त नहीं है। इसके लिए कम से कम दस दस हज़ार करोड़ होना चाहिए। सौ करोड़ रुपए तो नथिंग is that, कोई भी।
नहीं, 100 करोड़ रुपए स्टार्टअप सीड फंड की अगर हम बात कर रहे हैं।
हाँ, उसको बूस्टअप देने के लिए आप कह रहे हो, लेकिन वो किसी उद्यमी को फाइनेंस नहीं कर पाएंगे, किसी को सपोर्ट्स नहीं कर पाएंगे। और रही बजट्स की बात, तो बजट तो हर बार अलॉट होता है, जितना इनकी ट्रेजरी का बजट होता है उस ट्रेजरी के हिसाब से ये पूरे बजट का आवंटन करते हैं। लेकिन रही बात एग्जीक्यूशंस की, जिसमें ये सरकार पूरी तरह से फेल होती दिखाई दे रही है, क्योंकि कोई भी भाई साहब एग्जीक्यूशंस नहीं, बड़े-बड़े दावे हो गए कि मेडिकल कॉलेजेस हो गए, ये हो गए, वो हो गए, भाई साहब कहाँ हो गए? हो तो रहे हैं सब, अभी बन ही रहे हैं। जिन जिन कंपनीज को टेंडर मिला है वो मुझे तो लगता है कि डेड डेडलाइन पे कंप्लीट करके दे रही हैं। और कहने का मतलब देखिए क्या होता है ना कि एक नेता को तो उतना आइडिया होता नहीं कि किस हिसाब से चीज़ों को सर्वेक्षण और उसकी क्वालिटी, उसकी गुणवत्ता को चेक किया जाए। तो इस ऐसे में जो अधिकारी है उनको अपनी ईमानदारी से काम करना पड़ेगा। लेकिन अधिकारी भी क्या करे जब ऊपर से ही सारी चीज़ें सेट है, अधिकारी भी उसी में सिग्नेचर मारता फिर रहा है, चलो भैया हो रहा है तो होने दो, जैसा हो रहा है। मतलब ये कोई सरकार के काम में टांग नहीं अड़ा रहा है। फिर भी सरकार की जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है वो एक मेंटेनेंस लेवल पे भी भाई कंपेयर देन अदर सरकारों से देखा जाए तो इज़ दैट गुड, बट आज की जो ग्रीवांसेस की डिमांड है, जो हम दूसरी कंट्रियों की तरफ अपेक्षा करते हैं कि ऐसी कंट्रियों की तरफ व्यवस्था होनी चाहिए हमारी, सब सबकी पॉलिशिंग अच्छी होनी चाहिए, सबकी जस्टिफिकेशंस लेवल अच्छी होनी चाहिए, लेकिन वो चीज़ें नहीं हैं। तो ऐसे
अच्छा, ये बताइए कि जब भी बजट आता है तो विपक्ष किसानों की बात करता है, गन्ना मूल्यों की बात करता है, एमएसपी की बात करता है, सरकार भी किसानों की बात करती है, सरकार कहती है कि हम किसानों का हित चाहते हैं, लेकिन हर बजट में किसान कहीं ना कहीं ठगा हुआ महसूस करता है। तो इस बजट में किसान कितना ठगा है और कितना उसके लिए बेहतर बजट लाया गया है?
देखिए, किसानों का जो मुद्दा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कंपेयर देन सारे मुद्दों के को एक तरफ रखा जाए, किसानों के मुद्दे को एक तरफ रखा जाए, क्योंकि वो हमारे अन्नदाता हैं। ये जितने शहरों में लोग अंग्रेजी छांटते फिर रहे हैं, अगर शाम को भरपेट रोटी ना मिले तो अगले दिन मुझे लगता है कि ना आवाज़ आएगी ना एनर्जी आएगी। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, चाहे वो पक्ष का आदमी हो चाहे विपक्ष का, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि सरकार को इस हिसाब से चीज़ों का समायोजन करना चाहिए जिससे सबको। अब देखिए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना चल रही है, बहुत जोरों शोरों से, बहुत सारी कंपनीज लगा के, बहुत सारे गवर्नमेंट सेक्टर के कृषि विभाग के भी अधिकारी मंत्री सब लगे हुए हैं और इस पे फोर्स भी कर रहे हैं। लेकिन मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती कि फसल बीमा योजना, ठीक है, तो फसल की बीमा के लिए हो गया, बट उसकी अंकुरण, किसी भी बीज के अंकुरण और उसकी उसकी देख रेख के लिए क्या किसान सरकार ने कोई फंड अलॉट किया? भाई आप तो सीधा बैठे हुए हो कि कोई दुर्घटना हो गई तो हम आपको पैसा देंगे, बट सरकार का काम ये नहीं होता कि भाई दुर्घटना पे आप पैसे दीजिए। आप वित्त पोषित और उसके बाद संरक्षण और उसके बाद फसल फसल की जो शुरुआती इकाई है, जितनी खाद्यांश और क्या कहते हैं ये सब चीज़ें हैं, वो टाइमली डिस्ट्रीब्यूशंस होना चाहिए। तो मेरा ऐसा मानना है कि इस बार के बजट में जो किसानों का सिस्टम है वो कहीं ना कहीं से हिला डुला हुआ लग रहा है मुझे हंड्रेड परसेंट। लेकिन किसान, मैं एक चीज़ और भी कहता हूँ, किसान कभी भी किसी सरकार पे डिपेंड नहीं रहता। जो बड़ा किसान है, छोटा किसान रहता है, और छोटे किसान में भी इन लोगों को जो किसान आ, क्या कहते हैं निधि है, उसमें बजट बढ़ाना चाहिए। और किसान निधि के साथ साथ जैसे क्या होता है ना कि उसको क्या बोलते हैं, देखो मेरे ध्यान से ही उतर रहा है कि जैसे किसानों की बुआई शुरू होती है और उनके फाइनेंशियल इंक्लूजन्स को बढ़ाने के लिए, हाँ, जो भी फाइनेंशियल इंक्लूजन्स हैं, जैसे कि आ, क्या कहते हैं, किसान किसानों को क्रेडिट कार्ड्स मिलते थे, किसान क्रेडिट कार्ड, तो केसीसीज मिलते थे, तो केसीसी एक बहुत अच्छी योजना थी। लेकिन आज के टाइम पे बैंक इस पे कोई भी इनिशिएटिव नहीं लेना। आप जाके केसीसी रेशियो चेक कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट में आठ दस परसेंट चल रहा होगा, जबकि एक बड़ा बड़ा तबका किसानों का है इस देश में, इस प्रदेश में, जो कि अपनी पूरी भागीदारी और पूरी ताकत के साथ लगता है। वो भाई मेहनत का काम तो किसान ही कर रहे हैं, बाकी तो कोई भाषणबाजी कर रहा है, कोई क्या कहते हैं ओपिनियन कर रहा है, कोई पोल कर रहा है।
तो ऐसे में जो एक मेहनत कश लॉबी है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि किसान, कोई भी मैन्युफैक्चरर्स हो, कोई वर्कर हो, हमारे ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्रीज, कोई भी मेहनत करने वाले लोगों के आम जनमानस की देख रेख करने हेतु जो बजट आवंटित हो रहे हैं उसका सही एग्जीक्यूशन होना चाहिए। और डिलीवर्ड, अभी डिलीवरी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि कोई भी, राजीव गांधी जी कहते थे कि ऊपर से सौ रुपये भेजा जाता था तो लास्ट में एक रुपये आता है। अब वो रेशियो कम होते होते ऊपर से सौ रुपये चलता है तो यहाँ तक क्या कहते हैं बयालीस तिरालीस रुपये आता है नीचे तक, ठीक है। तो अभी भी तो भैया बावन पचपन का डिफरेंस है, तो जब बावन पचपन का डिफरेंस है तो ये डिफरेंसेस कब मिटेंगे? तो ऐसे ऐसे प्रावर्तन कदमों को लेके सरकार को काम करना चाहिए। और मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं सरकार को, क्योंकि क्या होता है ना कि आफ्टर ऑल इतने बड़े सर, इतने बड़े प्रदेश की सरकार की मेजोरिटी को चलाने के लिए एक, एक बहुत साहस का काम होता है ये, और किसी तरह का कोई इसमें लाव लपेट वाली बात नहीं है। इसीलिए मैं योगी सरकार को धन्यवाद देना चाहूँगा। Thank you.
तो इस प्रकार से आपने देखा प्राइम टीवी की खास पेशकश जनमत में कि किस प्रकार से लोग इस बजट के लिए अपने अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं और कुछ लोगों ने इस बजट को बकवास बताया तो कुछ लोगों ने इस बजट की भूरी भूरी प्रशंसा भी की। वहीं अगर बात की जाए तो कुछ लोगों का कहना ये भी है कि बजट तो ठीक है, लेकिन इसका इम्प्लीमेंट किस तरीके से होगा ये देखने वाली बात होगी। इस तरीके की कवरेज के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी। कैमरामैन नीरज के साथ मैं विवेक शाही, प्राइम टीवी लखनऊ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम।